हेलो दोस्तों, रतनेया नमस्कार, दोस्तों मेरा नाम है दीपक दोडमनी और आप देख रहे हो मेरी आटोबाइओग्राफी रतनेया टेल्स मेरे योट्यूब चैनल रतनेया व्लोग्स पे आज मैं एक बहुत ही इंपोर्टन एपिसोड आपसे शेर कर रहा हूँ दोस्तों आप सभी को पता है कि मेंटल हेल्थ बहुत ही इंपोर्टन इशू है जिसको इंडिया में लोग जादा डिसकस नहीं करते यहाँ पर प्राब्लम यह है कि डेप्रेशन को एक वीकनेस समझा जाता है जबकि वो एक बिमारी होती है 2016 में मैं भी बाइपोलर डिसॉर्डर से गुजर रहा था दोस्त मेरा मजाग बड़ा रहते लेकिन मुझे पता था कि मुझे पे क्या बीत रही थी एक हमेशा anxiety सी रहती थी, depression रहता था मैं लोगों से दूर रहने लगा था और डॉक्टर ने जो prescribes की थी वो anti-depression ले रहा था मुझे बहुत ही ज़ादा तकलिफ इस बात की थी कि कोई मुझे समझ नहीं पा रहा और ऐसे में problem यह हुआ कि मुझे facebook पे गलती से उसका number मिल गया जो पुराने ghost है वो फिर से मुझे तकलिफ देने लग गया फिर से मेरे खून में एक सहर सा तयार हो गया और वो बहुत ही ज़ादा मुझे और depression में ले कर गया इतनी नफरत सी होने लगी थी मुझे अपने आप से कि मैं चाहता था कि ये सबसे मैं छुटका रहा पाओ और मुझे न चाहते हुए भी उसको phone करने का मन किया बहुत सालों तक मैंने उसको avoid किया था सिर्फ बड़े के दिन मैं उसको फेस्बुक पे wish करता था जिसका मुझे कभी reply नहीं आया था क्योंकि उसने फेस्बुक छोड़ दिया था पर फिर भी मैं हर साल उसको बड़े पे wish करता था ताकि जो मेरी नफरत है वो कम हो जाए लेकिन उस साल जो मेरा mental condition था उसके वज़े से मैंने आखिर number dial किया और उसको call लगाया मैं सोच रहा था फोन करने से पहले कि मैं फोन करके उसको कुछ सुनाओंगा कुछ गालिया डालूंगा या कुछ मैं उसको बद्दुआये दूंगा लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं था क्योंकि जब मैंने फोन किया और उसको बोला कि मैं दीपक डोडामनी बात कर रहा हूं तो उसने सिंपली बताया कि I don't know who is दीपक डोडामनी और ये नमबर आपको कहां से मिला आपने इस नमबर पर कॉल क्यों किया जबकि मैं जानता था कि वो मुझे अच्छे से बहचानती है और उसकी आवाज मैं कभी भूल नहीं सकता और वो भी जानती थी कि मैं कौन बात कर रहा हूं लेकिन खेर पुल के नीचे से पानी काफी बहच चुका था बहुत सारे साल हो चुके है दो दो बच्चों की वो मा है उसके बावजूद भी वो बिलकुल नहीं बदली है वो चाहती तो सिर्फ प्यार से बात कर सकती थी लेकिन उसने डिसाइड किया वो नहीं करेगी और मैं अलग ही खुशी में था क्यूंकि मेरा जो एंसाइटी था जो डिप्रेशन था वो दीरे दीरे अब खतम होने वाला था जिस चीज से मैं डर रहा था उसको मैंने फेस किया था और यह जो हैपीनेस है मुझे किसी के साथ शेयर करना था क्यूंकि मैं ज्यादा टाइम तक वो अपने पास नहीं रख सकता था और मुझे ऐसा कोई चाहि जानता है तो मेरे दिमाओ में सबसे पहला जो नाम आया वो था उसके सिस्टर का जिसको मैं काफी अच्छी तरह से जानता था तो वो भी मेरी फेस्बुक मैं फ्रेंट ही तो मैंने उसको मेसेज भेजा कि आज मैंने सिवरन से बात की तो उसका रिपलाय का मैं इंतजार कर आता लेकिन हुआ कुछ अलग थोड़े ही देर में मुझे एक कॉल आया जिसके वज़े से जो भी मेरा स्माइलिंग फेस था वो बुरी तरह से उतर गया मेरी जो खुशी थी वो अब खतम होनी वाली थी क्योंकि दूसरे साइट से जिसने कॉल किया था वो थे सिमरन के लेकिन उन्होंने समझदारी दिखाई और मैंने भी उनसे बहुत ही प्यार से बात की एक दुसरे का हाल हमने पूछा मैंने आंटी के बारे में पूछा हो सब कैसी है तो उन्होंने मुझे बोला कि तूने पहले क्यों नहीं बताया मुझे पहले पता होता कि यूर डोड़ा प्राबलम ये था कि मुझे पता था मन में कि ये सिर्फ बोलने की बाते हैं वो सिर्फ इतना चाहते हैं कि मैं उनके बेटी को फिर से कॉल ना करूँ और मैंने ये जानके खुदी उनको बुला कि ठीक है मैं तो कॉल करूंगा नहीं मेरी गलती हो गई और उन्होंने जब प जवाब नहीं दिया मैं उनको क्या बता था कि मुझे उसने रिजेट किया है या वो मुझे से कितना नफरत करती है मेरे पास उनको बताने के लिए कोई भी चीज नहीं थी क्योंकि मुझे खुद को नहीं पता था कि उसकी फिलिंग्स आखरी बार मेरे बारे में क्या थी ल इसने मुझे मेरी असलियत दिखाई थी, कहते है कि आपका जो एक तरफा प्यार होता है, उसमें काफी ताकत होती है, मुझे पता नहीं, क्योंकि मेरे लाइफ में जो लव स्टोरी थी, उसका एक ही अंदाजा था, और एक ही उसका जो अंत है वो था, वो था, जो आफरा तरह ब्यार, तेंकि वेडि़ मुझे गूदागा